इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के लिए मुंबई इंडियंस की तैयारियाँ जोरों शोरों से चल रही हैं। सत्रहवें सीजन में मुंबई इंडियंस हार्दिक पांड्या की कप्तानी में मैदान पर उतरेगी। ऐसे में जब रोहित शर्मा प्रैक्टिस के लिए आए तो पूर्व कप्तान को हार्दिक ने गले से लगा लिया, जिसके बाद फैंस ने इन्हें जमकर ट्रोल किया है। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ अंशु और आप देख रहे हैं Cricket Kesari. भारतीय टीम के कप्तान रोहित शर्मा मुंबई इंडियंस से जुड़ चुके हैं। आईपीएल 2024 के लिए मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों ने नेट सेशन में तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। लंबे समय के बाद मुंबई इंडियंस ने अपने कप्तान को बदला है। रोहित शर्मा की जगह हार्दिक पांड्या इस सीजन मुंबई इंडियंस की तरफ से कप्तानी करते हुए नजर आएंगे। मुंबई इंडियंस की टीम ने गुजरात टाइटन से हार्दिक पांड्या को आईपीएल से पहले ही 15 करोड़ रुपए में ट्रेड कर लिया था। गुजरात से मुंबई आने के बाद ही हार्दिक पांड्या को टीम का कप्तान घोषित कर दिया गया। हार्दिक पांड्या ने अपनी कप्तानी में गुजरात टाइटंस को साल 2022 में खिताब दिलाया था, जबकि 2023 में गुजरात की टीम रनर अप रही थी। रोहित शर्मा की मौजूदगी में हार्दिक पांड्या को टीम का कप्तान बनाए जाने से हिटमैन के फैंस काफी नाखुश नजर आए थे। सोशल मीडिया पर मुंबई इंडियंस को जमकर ट्रोल भी किया जा रहा था और वहीं मुंबई इंडियंस के फॉलोअर्स में भी भारी गिरावट देखी गई थी। अब आपको बता दें, समय बीतने के साथ ही ये मामला भी ठंडा पड़ गया। सबसे पहले बड़ा सवाल ये था कि क्या रोहित शर्मा हार्दिक पांड्या की कप्तानी में मुंबई इंडियंस के लिए सीजन आईपीएल खेलेंगे या नहीं। पांच बार आईपीएल का खिताब जीतने वाली मुंबई इंडियंस की टीम बाकी टीमों की तरह सत्रहवें सीजन की तैयारियों में व्यस्त है। मुंबई के स्क्वाड में अपना प्री ट्रेनिंग कैंप अपने होम ग्राउंड wankhedestadium में लगाया हुआ है, जिसमें सभी खिलाड़ी नेट में जमकर पसीना बहा रहे हैं। इसी दौरान फैंस को एक अद्भुत नजारा भी देखने को मिला है, जिसमें नए कप्तान हार्दिक पांड्या मुंबई इंडियंस के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा से गले मिलते नजर आए हैं। मुंबई इंडियंस ने इंस्टाग्राम पर अपना एक वीडियो पोस्ट किया, जहां पर वीडियो में टीम के साथ सभी खिलाड़ी प्रैक्टिस सेशन में प्रैक्टिस करते हुए नजर आ रहे थे। इसी बीच पांड्या खुद चलकर रोहित शर्मा के पास जाकर उन्हें गले लगाया। रोहित भी इस दौरान मुस्कुराते हुए नजर आए। एमआई ने वीडियो के कैप्शन में दोनों खिलाड़ियों की जर्सी का नंबर लिखा 45 और 33। एमआई के पोस्ट पर फैंस ने खूब प्यार बरसाया और वहीं उनकी प्रतिक्रियाएं भी सामने आई, जहां पर एक फैन ने लिखा, इस पल का सभी को बेसब्री से इंतजार था। गौरतलब है कि आईपीएल के सत्रहवें सीजन में दाएं हाथ के ऑलराउंडर पंड्या टीम का नेतृत्व करते दिखेंगे। मिनी ऑक्शन में ट्रेड के जरिए खरीदने के बाद मुंबई इंडियंस ने पंड्या को अपना कप्तान घोषित कर दिया था। हालांकि कुछ फैंस और पूर्व दिग्गजों को फ्रेंचाइजी का ये फैसला सही नहीं लगा था। वहीं फैंस इस चीज को लेकर काफी उत्साहित थे कि मुंबई इंडियंस कैंप में रोहित और पंड्या जब मिलेंगे तो उस समय कैसे रिएक्ट करेंगे। हालांकि इस वीडियो के सामने आने के बाद ऐसा लग रहा है कि दोनों खिलाड़ियों के बीच कप्तानी को लेकर किसी भी तरह का मनमुटाव नहीं है। पंड्या ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले ही कहा था कि उन्हें कप्तानी के दौरान जब भी जरूरत पड़ेगी वो रोहित से मदद लेंगे। अब यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि हार्दिक पांड्या और रोहित शर्मा गले तो मिल लिए, लेकिन क्या दोनों के दिल भी मिले हैं या नहीं? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और ऐसी ही तमाम क्रिकेट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Cricket Kesari.